मन्सा सिध्धी करण मंत्र है मन्सा सिध्धी करण का अर्थ क्या हुआ? ये हमारे मन्से, हमारे करण से हमारी सिध्धियां अपने आप हासिल हो अर्थात हमारी रोजी वोटी बने धनुद्धी और घर में सुक शांती सम्विद्धी रहे मन्सा सिंधिकर मन्तर है ओम आम अम स्वाहा बहुती चोटा सा बहुती साधहरान सा मन्तर है लेकिन यह मन्तर अपने आप में बहुती शक्तियारी इस मंत्र की सि sixthी के लिए आपको रोज प्रती दिन एक सहस्तवार अर्ठात एक हजार बर जप करना है या यूँ कहें तस माला लेकिन हाँ ब्रह्म चर्यक कह साथ ब्रह्म चर्यका पालन भी करना है हलका भोजन करे हो सके तो एक वक्थ भोजन करे, दिन में उपब्राष के रात के समय भोजन करे आप देखिएगा आपके गहां में धन जोर बढ़ेगा सवा लाख का वैसे प्रयोग होता है और दशाश हवन होता है भावन में वैसे हवन सामगवी और घी का प्रवक्रत आति उत्तम या फिर दिल का तेल है इस मंत्र की सिद्धी से आपके घह में धन्धाने की वद्धी होती है आपके घह में उन्नती होती है प्रगती होती है सुक्षान्ती सम्विद्धी आती है इसलिए इसको मंत्सा कि इसकी कम से कम एक हजार जाप यह संभव हो तो दस हजार जाप का नुष्ठान कर ले आमाउस्या के रात्री भी एक हजार जाप अवश्य करें आमाउस्या और पूर्णिमा के दिन जल्दी आप पाएंगे बहुती चमतकारी परिणाम आपको मिलेंगे मंसा सिद्धी करन मंतर के सिद्धी और इसके प्रयोग से अपने घर की लगभग हर तरकी बाधाएं दूर हो सकती है सवाल लाग का प्रयोग होते होते अर्थात अगर आप रोज हजार करते हैं तो सवाला करता चार महिने लगभग चार महिने होते होते आप खुद परियोतर नजरा जाएगा अपने जीवन में बस दिल से करें और एक ही समय करने का प्रत्म करें और रोज करें